श्री गनेशाय नमाहा ये राशी फल चंद्राराशी पर आधारित है। चंद्रमा मन के कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ले कर आती है। और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रम आपके पहले भाव में लगनस्थान में यानि आपकी राशी में ही रहेंगे जी हाँ चंद्रमा की ये पोजिशन आपके लिए काफी अच्छी रहेगी इसका मतलब ये दिन आपके लिए बहुती बढ़िया जाने वाला है इस समय में आपकी हर इच्छा हर मनोकामना पूरी हो सकती है सुबे से ही आप उत्साह में रहेंगे जोश से भरपूर रहेंगे अगर आपके कोई काम पेंडिंग है तो ये सही वक्त है उनकामों को पुरा करने के लिए इस दिन आपका मन पसंद रहेगा टेंशन फ्री रहोगे पॉजिटिव सोच के साथ आज के दिन की शुरुवात होगी इस दिन आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी मिल सकती है जी हां कुछ ऐसी खुशकबरी मिल सकती है जिसकी आप या तो वेट करेते या तो आपने उसके बारे में सोचा भी नहीं था इस समय में आपको पारिवारिक सुख मेलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी इस समय में आने की संभावना है यह समय नोक्री करने के लिए उत्तम है जी हाँ नोक्री पेशा लोगों के लिए समय बढ़िया रहेगा इस समय में अगर आपको निवेश करना है तो निवेश जरूर करें क्यूंकि चार गुना फल तक इस समय में आपको प्राप्त हो सकता है इस वक्त आपकी डेली की इंकम में बड इस समय में आपकी married life मदूर रहेगी घर परिवार में प्यार और शांती का माहूल रहेगा परिवार के साथ घुमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए ये समय काफी अच्छा रहेगा आपके partner से परिवार से आपको पूरा सहयोग इस समय में मिल रहा है ये समय यात्रा के लिए आपको कई जाना पड़ता है तो आपके लिए समय शुब है यात्राय आपके लिए लाबकारी रहेगी दोस्तों love life में इस समय में romantic माहूल रहेगा love life के लिए दिन काफी अच्छा है अगर भविश्य के निरने लेना चाहते हो या आपने प्यार का इजहार करना चा करती है आपको प्रयास करना होगा अगर हम कर्म करते है तो ही हमें फल के अपिक्षा करनी चाहिए गर बैठे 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 बिना कुछ किये कोई भी काम नहीं हो सकता खरीददारी करने के लिए समय अनुकूल रहेगा तो इस समय आप शॉपिंग कर सकते है कोई बड़ी च जिस वज़े से आप कम समय में ज्यादा विद्धा ग्रहन कर सकोगे इस समय में आप जैसे चाहोगे वैसे रिजल्ट्स आप ला सकते हो मेहनच जारी रखना ज़रूरी रहेगा नोकरी के ख्षेत्र में भी आपको प्रशनसा मिलेगी आपका किया गया काम लोगों को दिखा ही देगा मित्रों के बीच आपका उठना बैठना इस समय में हो सकता है जी हाँ इस समय में आप काफी लोगों के बीच रह सकते हैं इस लक्त आप अपनी परसनेलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे आपका शोक इस समय में आपकी परसनेलिटी में नजर आएगा आप से लोग आकरशित हो सकते है। आपकी बॉली में मिठास रहेगी, सवभाव में गम्बिरता रहेगी. इस समय में आप लोगों को जोडने में, अपने काम लोगों से निकलवाने में, और लोगों को attract करने में कामयाब हो सकते हैं. ये समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है, लगबग हर चेत्र में आपको इस दिन सफलता मिल सकती है, इस दिन को मंगलमई तरीके से व्यतित कीजिए, इस दिन आपका स्वास्ते भी अच्छा रहेगा, आप एनरजेटिक रहोगे, स्वस्त और मस्त रहोगे, उत्साह और ज राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए, तो ज सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटना प्राइघटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती ह हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आस-पास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परंतु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है अगर आप कही बाहर से आते है और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते है तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप उनकी जगे पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार द साथ ही कुछ लोग जूते चपपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते च द्यान ज़रूर रखे। साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है, हमारे घर के चछत के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के छट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरह से साप सुतरा रखें clean रखे साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही ज क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी ह हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य क करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकड का जाला होना अशुब हैं इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारतमक उरजा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सप जरूर करें दोस्तों मुख्यद्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखें मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साप सुत्रा रखें और सजा कर रखें तो कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान क की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है